ओबेसिटी यानि मुटापा एक ऐसी समस्या है जो तमाम समस्याओं की सारीरिक जननि है अगर आपके मुटापा है तो आपके जोडों में दर्द की संभावना है और होगा भी मैं समझता हूँ अगर आपको मुटापा है तो blood pressure की संभावना है अगर आपको मुटापा है तो diabetes की संभावना है अगर आपको मुटापा है तो कमजोरी की संभावना है और अगर आपको मुटापा है तो आपको depression की भी संभावना है तो साथियों अगर मुटापा कम हो जाए तो इन में से जो भी समस्या किसी को हो वो भी खतम होने की पूरी संभाबना है आज हम आपके लिए उसी बात को पूरा करने के एक रास्ता लेकर आए है नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंग खर्ना उमियोपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे मुटापे के विशह में वहा विशह जिसके लिए जिसको निजात पाने के लिए अगर आप समर्थ है आर्थिक तौर पे तो आप कितना भी पैसा खर्च करने को त्यार है मेहनत आप बहुत करते होंगे मांसिक तब ही आप समर्थ हैं लेकिन आप समर्थ हैं और आप इस विश्य में पैसा खर्च करने को त्यार है लेकिन तब भी आपका लक्ष पूरा नहीं हो पा रहा है तो आज हम आपके लिए लाएं एक ऐसा ही घरिलो नुस्का जो आपके वेट लॉस को करने में मदद करेगा अच्छा है जो मैं आपको अभी बताउंगा बहुत कारगर हैं यहां भी बताउंगा यहां क्यों काम करेगा लेकिन साथ कि वह पहली बात जो आपको बता दू कि मैं आपका दिल नहीं तोड़ना चाहता नुस्का तभी काम करेगा जब आप अपने लिए काम करेंगे आप अपने इच्छा को पूरा करने के लिए काम करेंगे आप अपने लक्ष को पूरा करने के लिए काम करेंगे तो इस वीडियो की कॉंटेक्स के बात में उबेसिटी है, मुटापा है यदि आप उस लक्ष को पूरा करने में अपनी मदद करेंगे तो निश्चेत रूप से यहाँ वीडियो आपके उस लक्ष पूर्ती में हमारी तरफ से मदद के तौर पे अवस्था मिल होगा क्योंकि साथियों आप जान रहें तभी आपने इस वीडियो पे क्लिक करा है कि मुटापा आता है तो कब जोरी आती है मुटापा आता है तो जोडों का दर्द आता है मुटापा आता है तो डाइबिटीज आती है मुटापा आता है तो ब्लड प्रिसर आता है मुटापा आता है तो आपका movement ही district हो जाता है ठकान आती है फटीग आता है और सबसे बड़ी चीज आपको मुटापा आता है तो आप में हीन भाब ना आती है तो साथियों आज हम बताते हैं आपको बड़ा अच्छा सा घरेलो नुस्खा जो आपके मुटापे को कम करने में मदद कर सकता है बशर्थ है आप भी अपनी मदद करने के लिए यानि कि exercise करने के लिए और dietary discipline के लिए तयार हो और साथ में आप हमारा ये नुस्खा दिन में दो बार तीन महीने तक करिए और आप देखिए आपके weight loss की तेजी से होना शुरू कोगा और बहुत असान नुस्खा है साथिओं आपको कुछ नहीं करना है आपको एक बड़ा कप पानी ले लेना है एक बड़ा कप आपको normal water ले लेना है ठंडा ना हो normal water जो की boiled हो चुका हो लेकिन ठंडा हो या गुनगुना हो तो भी चलेगा तो गुनगुना पानी जो की boiled करा जा चुका हो वो जिसे पका पानी भी कहते हैं वो आपको एक बड़ा कप पानी ले लेना है उसमें आपको दो चम्मच तीबू का रस डाल देना है दो चम्मच आपको निबू का रस डाल देना है आपको उस ताजा निबू का रस और एक छोटा चम्मच आपको शहए डाल देना है हनी और जो सबसे इंपोर्टेंट है इस नुस्के का इतना तो आप पहले से जान रहे होंगे लेकिन एक चोथा आयाम जो इसका है वहाँ है काली मिर्च का पाउडर ब्लैक पेपर आपको चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर डाल देना है अभी मैं आपको इस वीडियो मैं बताओंगा इसा मैं क्यों कह रहा हूँ इन चारों चीजों को आपको मिला लेना है और इसको आपको पी जाना है सुबा खाली बेट एक बार आपको सुबा पीना है एक बार आपको शाम को पीना है दिन में दो बार दो महीने तक आपको इसका सेवन करना है इसी बीच आप देखेंगे कि आपका वेट लॉस तेजी से होने लग आपकी obesity जाने लगए और साथियों मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों होगा क्योंकि विश्वास जब आप में विश्वास होगा इस नुस्खे के प्रती तो आप इसको करेंगे और जब आप करेंगे तो आप इसके लाभानवित होंगे पहला इंग्रिडियंट जो साथियों इस नुस्खे में इस्तमाल करा गया है पानी के अलावा वो है शहद शहद साथियों weight loss में बहुत मदद करता है गुन्मुने पानी में दूद में डालने पर यहाँ वजन को बढ़ाता है जो शहद होता है साथियों इसके एक बड़ी खास करेक्स्टरिस्टिक होती है कभी आपने इस बात को सोचा है कि एक शहद यह सुना जरूर होगा आपने लेकिन सोचा नहीं होगा कि शहद को जब आप दूद में डालो तो वह अधन बढ़ाता है और शहद को अगर आप पानी में डालो तो वेट लॉस करता है ऐसा इसलिए ऐसाथियों क्योंकि शहद एक ऐसा कुद्रत का कंपाउंड है जो की स्वें की प्रॉपर्टीज को बचाते हुए जो दूसरा इंक्रीडियेंट जिसमें आप डालते हैं उसकी प्रॉपर्टीज को कैरी करता है यहाँ योगवन्सी होता है आईरवेट के कंसेट के साफ से तो आपको पहला शहद लेना है जिसमें की फ्लेपनॉइट्स पाई जाते हैं आपको वेट लॉस में मदद करेंगे दूसरा हमने बताया लेमन लेमन में साथियों पॉलिफिनॉल्स पाई जाते हैं जो आपके वेट लॉस को मदद करेंगे और तीसा जो हमने चुटकी बार आपको काली मिर्च ब्लैक पेपर बताया है ब्लैक पेपर साथियों वो compound है जो fatty acids के formation को आपके शरीर में रोकता है और इसको chain reaction के रूप में carry forward करता है यानि एक बार अगर आप एक चुटकी पेपर पानी में डालके जैसा हमने बताया पी लेते हैं तो आपको fatty fatty tissue को रोकने का formation का शरीर में chain reaction ट्रकर हो जाता है और आपका उससे weight loss होने लगता है करिएगा साथियों बहुत अच्छा नुस्का है आपका जाता कुछ नहीं है जो है पानी के लिए ही है इसको करिएगा साथियों हमें comment portion में लिखके बताईएगा आपको इससे लाब दो महिने में पहुँचा की नहीं पहुँचा मन में कोई query हो तो WhatsApp करिएगा हमारे WhatsApp नंबर पर प्रियास करेंगे आपकी बात का उच्छी जवाब दे पाए निवेधन करेंगे साथियों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करिएगा, share करिएगा, अपने चैनल को subscribe करा होगा अन्य साथियो से subscribe कराईएगा और bell icon क्लिक करके सबसे पहले सबसे निया वीडियो योई प्राप्ट करते रहिएगा डॉक्टर उमंखना क्लिनिक आपके सुख और मंगल में जीवन की कामना करता है आपका साथियो दिदेर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद करता हमारे साथियो विए करता है झाल झाल